हेलो बच्चों, today we will learn class 9 math chapter 8 exercise 8.3 question number 2। बच्चों इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, Exercise 8.3 के क्वेश्चन नंबर 2 के 1 टू 8 क्वेश्चन को 1 टू 8 क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे और समझेंगे। तो बच्चे देखिए, Exercise 8.3 हो या Exercise 8.4 हो, इन दोनों को सॉल्व करने से पहले आप लोग को ये वैल्यू पूरा एकदम याद होना चाहिए। अगर ये वैल्यू याद है तो आप लोग Exercise 8.3 और 8.4 को ईजिली सॉल्व कर लोगे, और अगर याद नहीं है ना तो आप लोग को ना दिक्कत होगा इसको सॉल्व करने में। तो देखिए बच्चे, Exercise 8.3 का क्वेश्चन नंबर सेकेंड क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है बच्चे, इवेल्युएट the following. Evaluate करना है मतलब इसका वैल्यू निकालना है। जैसे कि ये हम लोग जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सॉल्व किए थे ना, फर्स्ट और सेकंड हम लोग वैल्यू निकालते कि इसका वैल्यू जीरो आया था और उसका वैल्यू मतलब इसके बाद इसका वैल्यू कितना आया था, रूट थ्री आया था, सॉल्व किए थे उसको। वैसे ही इसको भी सॉल्व करना है कि बस इसमें वैल्यू पुटिंग करना है और अपना आंसर लेकर के आना है। चलिए हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट को सॉल्व करते हैं और समझते हैं। तो देखिए बच्चे, क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट यहाँ नोट डाउन है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन को राइट करेंगे। Cos thirty degree into cos forty five degree minus sine thirty degree into sine forty five degree. बच्चे याद रखिए, आप लोग को वैल्यू अगर याद नहीं होगा तो एक क्वेश्चन ये एक्सरसाइज बनेगा ही नहीं। कॉस थर्टी का वैल्यू बच्चे, कॉस थर्टी का वैल्यू अगर आप याद होगा ना तो ये होता है बच्चे root three by two, point का मतलब होता है या डॉट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, और कॉस फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है बच्चे one by root two, minus है तो माइनस। साइन थर्टी का वैल्यू होता है बच्चे one by two, point dot का मतलब मल्टीप्लाई, कॉस फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है बच्चे वन बाय रूट टू। ठीक है, तो यहाँ देखिए बच्चे, यहाँ पर ना रूट थ्री इंटू वन ये हो जाएगा रूट थ्री, और टू इंटू रूट टू ये हो जाएगा बच्चे two root two, minus one into one one हो गया, और टू इंटू रूट टू ये हो गया बच्चे टू रूट टू हो गया। आगे देखिए बच्चे, देखिए डिनोमिनेटर क्या है बच्चे, सेम सेम है, तो जब डिनोमिनेटर सेम सेम हो ना तो उसको लिखते हैं एक बार, और जो ऊपर में लिखा है उसको एज it is लिख दो। ठीक है, इतना आ गया। तो बच्चे यहाँ पर अगर आप अपना आंसर दे देंगे ना तो यहाँ पर गलत हो जाएगा। बच्चे याद रखिए, मैं आपको बता चुका हूँ ना कि डिनोमिनेटर में कभी भी रूट नहीं रहना चाहिए। तो रूट हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो यहाँ पर नंबर है रूट वाला उसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाते हैं। तो जब आप क्या करोगे, रूट थ्री माइनस वन का मल्टीप्लाई करवाओगे रूट टू के साथ और टू रूट टू का मल्टीप्लाई करवाओगे रूट टू के साथ। तो यहाँ पर देखिए ये मल्टीप्लाई तो होगा नहीं, तो रूट थ्री माइनस वन इसको ऐसे ही छोड़ दो, रूट टू, टू को तो टू लिख देंगे और root two root two two होता है, तो ये तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पे टू आएगा और टू इंटू टू होता है बच्चे फोर, और इतना ही क्या हो जाएगा बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर हो जाएगा। I think आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं question number second. Question number second क्या है, टेन थर्टी। तो पहली बार तो हम लोग क्वेश्चन लिखेंगे, tan thirty degree into sec forty five degree plus tan sixty degree into sec thirty degree. ठीक है, टेन थर्टी का वैल्यू, टेन थर्टी का वैल्यू होता है बच्चे one upon root three, dot है तो मल्टीप्लाई, सेक फोर्टी फाइव का वैल्यू बच्चे होता है root two plus tan sixty का वैल्यू होता है बच्चे रूट थ्री और सेक थर्टी का वैल्यू होता है बच्चे टू अपॉन रूट थ्री।
यहाँ देखिए वन इंटू रूट टू ये बच्चे होता है रूट टू और नीचे में तो रूट थ्री है ही, प्लस है तो plus, two into root three ये होता है टू। अच्छा यहाँ देखेंगे ना तो यहाँ पर समझ में आएगा ना ये कि ना ये root three root three cancel out हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। अच्छा चलो यहाँ पर तो अभी कैंसिल, चलो ठीक है ना, यहाँ पर अभी मैं रूट थ्री लिख देता हूँ। अब देखिए दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा root two upon root three और प्लस कैंसिल होकर एक टू बन जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर एक टू बच गया। अब देखिए अब आगे क्या करेंगे, आगे अब देखोगे ना तो आगे समझ में आएगा ना कि ना यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन है, इसका लोगे एलसीएम, तो रूट टू का वन से multiply root two plus root two का रूट थ्री से मल्टीप्लाई तो टू रूट थ्री और रूट थ्री का वन से मल्टीप्लाई तो रूट थ्री। अब यहाँ देखिएगा, आगे देखिएगा, इसके आगे यहाँ बना रहा हूँ तो टू, देखिए डिनोमिनेटर में क्या है बच्चे, रूट है तो रूट तो रहना चाहिए नहीं, तो यहाँ पर क्या करवाओगे बच्चे, रूट थ्री से मल्टीप्लाई रूट थ्री से मल्टीप्लाई। तो बच्चे याद रखो ना, जब भी मल्टीप्लाई करवाते हो ना तो ना देखिए यहाँ पर ना एक से ज़्यादा टर्म है तो इसलिए यहाँ पर ब्रैकेट दे दिया करो, कि क्या दे दिया करो, यहाँ पर ब्रैकेट दे दिया करो ना, जहाँ जहाँ ब्रैकेट नहीं दिया होगा ना लास्ट वीडियोज़ में तो उसमें भी ना ब्रैकेट दे देना आप लोग तो सही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर रूट थ्री का रूट थ्री का मल्टीप्लाई होगा root two plus two root three के साथ, और यहाँ पर root three into root three बच्चे क्या होता है, थ्री होता है। आप यहाँ तक छोड़ दोगे तो भी आपका आंसर सही है, या फिर आप यहाँ पर अपना आंसर बोल सकते हो, या फिर आप रूट थ्री का अंतर मल्टीप्लाई करवा दो, root three into root two ये होता है रूट सिक्स, और प्लस जब आप इसका जब इससे मल्टीप्लाई करवाओगे ना तो टू तो टू हो गया और root three root three three होता है तो थ्री इंटू टू सिक्स हो जाएगा अपॉन थ्री, और यहाँ पर भी दे दोगे तो आपका आपका ये भी आंसर हो जाएगा, चाहे तो आप कोई भी आंसर दे दो आपका सही है आंसर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू भी क्या हो गया बच्चे, कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट देखते हैं question number third. Question number third क्या बोल रहा है, तो बच्चे क्वेश्चन नंबर थर्ड है यहाँ पर कि cosec thirty plus cot forty five. तो पहली बार तो क्वेश्चन लिखेंगे हम लोग cosec thirty plus cot forty five. बच्चे याद रखो ना कॉसेक थर्टी का जो वैल्यू ना बच्चे होता है कितना, वो टू होता है, प्लस कॉट फोर्टी फाइव का वैल्यू बच्चे वन होता है, तो टू प्लस वन बच्चे थ्री। ये तो सबसे ईजी क्वेश्चन था, बस वैल्यू पुट करना है और अपना आंसर लेकर के आना है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए question number four. Question number four बच्चे यहाँ पर है ना, क्वेश्चन नंबर फोर। तो पहली बार तो हम लोग क्वेश्चन लिखेंगे, तो यहाँ पर हो गया cot sixty degree upon sec thirty minus tan forty five degree. तो देखिए ना बच्चे cos cot sixty cot sixty का वैल्यू बच्चे होता है वन अपॉन रूट थ्री, ठीक है, और सेक थर्टी का वैल्यू बच्चे होता है टू अपॉन रूट थ्री और माइनस टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू बच्चे वन होता है। बच्चे ये सब अगर वैल्यू याद नहीं है तो ये क्वेश्चन सॉल्व होने वाला ही नहीं, आप लोग से याद रखिए। मैं फिर से बार बार बोल रहा हूँ कि आप लोग को वैल्यू याद रखना है। वैल्यू के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग को ना डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो लिंक मिल रहा होगा, उस वीडियो लिंक की हेल्प से आप क्या कर सकते हो, उस वीडियो लिंक की हेल्प से आप ट्रिग्नोमेट्री के सारे वैल्यू को आप इजीली तरीके से लर्न कर सकते हो। इस वीडियो में बताया गया ना कैसे आप क्या कर सकते हो, ट्रिग्नोमेट्री वैल्यू तुरंत फाइंड कर सकते हो within four to five minutes के अंदर ही, तो आप लोग उसको सीख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर ना देखिए टू वन जा टू होगा, मल्टीप्लाई माइनस रूट थ्री और root three into one root three हो जाएगा। यहाँ पर वन अपॉन रूट थ्री, देखिए ये ना डिवाइड के भी डिवाइड में है तो चले जाएगा ये मल्टीप्लाई में, और यहाँ पर टू माइनस रूट थ्री, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो root three root three cancel out हो जाएगा। यहाँ पर क्या बच गया, यहाँ पर बच गया one upon two minus root three. देखिए बच्चे मैंने अभी आप लोग को बताया है ना, बार बार बता रहा हूँ ना कि ना डिनोमिनेटर कभी भी रूट नहीं रहना चाहिए, कभी भी रूट नहीं रहना चाहिए। तो आप क्या करो उसको हटाओगे तो अब अगर आप ऐसा करोगे ना रूट थ्री और रूट थ्री तो ये गलती हो जाएगा बच्चे। याद ये रखिए ना, ये ऐसा कब करते हैं, ऐसा तब करते हैं ना जब क्या रहता है, जब कोई वैल्यू इसके साथ, जब कोई वैल्यू ये देखिए, जब कोई इसके इसके साथ ना वैल्यू क्या रहता है मल्टीप्लाई में रहता है, तब हम लोग ऐसा करते हैं। यहाँ पर देखिए मल्टीप्लाई में था तब हम लोग रूट टू रूट टू लिखे थे, लेकिन जब अगर प्लस और माइनस में रहता है ना, प्लस और माइनस में, तब हम लोग ऐसा नहीं कर सकते। हम लोग करेंगे टू को टू लिखेंगे, टू को टू लिखेंगे, यहाँ माइनस है तो यहाँ पर प्लस, यहाँ पर प्लस। बच्चों आपको ना मैंने ना रैशनलाइज करना बताया है कैसे रैशनलाइज करते हैं, एक्सरसाइज 2.2 में बताया है मैंने आप लोगों को, ठीक है ना। तो वैसे ही करेगा आप रैशनलाइज। तो देखिए वन का इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये हो गया टू प्लस रूट थ्री, और इसका भी इससे मल्टीप्लाई होगा तो कैसे होगा ना, देखिए ना बच्चे, इसका टू का पहले इससे भी करेंगे मल्टीप्लाई, फिर इससे भी करेंगे, तो टू का मल्टीप्लाई टू से करवाओगे तो हो जाएगा फोर, टू का मल्टीप्लाई रूट थ्री से हो जाएगा बच्चे टू रूट थ्री, फिर रूट थ्री का टू से करवाओगे तो हो जाएगा माइनस टू रूट थ्री, और रूट थ्री का रूट थ्री से करवाओगे तो बच्चे हो जाएगा root three into root three, three हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से plus two root three minus root three एक, एक कट जाएगा, यहाँ पर क्या बच गया टू प्लस रूट थ्री और फोर माइनस थ्री वन, और यहाँ पर टू प्लस रूट थ्री, और यही क्या आ जाएगा आपका प्यारा सा आंसर आ जाएगा। बच्चे इसको ऐसा मत करिएगा ना, टू प्लस रूट थ्री हो जाएगा रूट फाइव, ऐसा नहीं हो जाएगा, ये ये दोनों अलग अलग है, कभी भी ये ऐड नहीं होगा। तो टू प्लस रूट थ्री यही आपका क्या आ जाएगा बच्चे, आंसर आ जाएगा, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए question number five, question number five क्या बोला जा रहा है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव है बच्चे, पहली बार तो हम लोग क्वेश्चन लिखेंगे tan square sixty degree plus tan square forty five degree. बच्चे टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है बच्चे रूट थ्री, पावर में टू है तो यहाँ पावर में टू लगा देंगे। टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू बच्चे वन होता है, वन पावर में टू है तो टू लगा देंगे। Root three to the power two, इसका मतलब होता है रूट थ्री को आप दो बार लिखोगे ना तो root three into root three ये थ्री होता है, और वन का पावर टू मतलब होता है one into one, one into one करोगे तो बच्चे तो वन होता है, और थ्री प्लस वन कितना होता है फोर होता है, और यही क्या है आपका प्यारा सा आंसर है। नेक्स्ट देखिए question number six, question number six क्या है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है बच्चे कॉस थर्टी, पहली बार तो क्वेश्चन लिख लो, cos thirty degree plus sine sixty degree upon one plus cos sixty degree plus sine thirty degree. देखिए कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी का वैल्यू बच्चे कितना होता है, कॉस सिक्सटी का वैल्यू होता है root three by two, sine sixty का वैल्यू होता है बच्चे root three by two upon one को वन लिख दिए, प्लस कॉस सिक्सटी का वैल्यू होता है बच्चे one by two plus sine thirty का वैल्यू होता है बच्चे वन बाय टू।
आगे देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए रूट थ्री, अच्छा यहाँ देखिए ना डिनोमिनेटर सेम सेम है तो इसको लिख दिए एक बार और ऊपर वाले को एज इट इज़ कर दिए, ठीक है ना, डिवाइड बाय यहाँ पर देखिए यहाँ पर वन है ना, तो पहले क्या कर लो, पहले क्या कर लो, पहले इसको तो वन को तो ऐसे ही छोड़ दो, प्लस इसको सॉल्व कर लो। देखो इसका तो सेम है ना डिनोमिनेटर, तो इसको सॉल्व कर लो, तो इसको बोलोगे ना डिनोमिनेटर सेम है तो इसको लिख देंगे एक बार और यहाँ पर वन प्लस वन कर देंगे। यहाँ पर देखिए root three plus root three कुछ नहीं तो बच्चे यहाँ पर वन है ना, वन छुपा हुआ है, तो one plus one two root three by two हो गया, नीचे में वन तो था ही, और यहाँ पर देखिए plus one plus one two by two हो गया, तो टू बाय टू ना बच्चे कितना होता है, टू बाय टू वन हो गया, और यहाँ से टू से टू कट गया, ठीक है। यहाँ पर क्या बच गया, यहाँ पर बच गया रूट थ्री, और यहाँ पर देखिए ना यहाँ पर नीचे में क्या बच गया, देखिए यहाँ पर कुछ नहीं है, कुछ नहीं मतलब वन है ना, तो ये रूट थ्री पहले लिख लो ना, ऐसे करके लिख लो पहले, उसके बाद में तो समझ में नहीं आएगा। वन को वन लिख दिए प्लस ये कट गया है तो यहाँ पर वन आ गया है, तो यहाँ पर आ जाएगा ये root three, root three by one बच्चे रूट थ्री होता है, और वन प्लस वन टू हो गया, तो इसका आंसर क्या आ गया रूट थ्री बाय टू, यही क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स भी। देखिए बच्चे अब क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है, तो पहली बार तो हम लोग क्वेश्चन लिखेंगे sine square forty five degree plus cos square forty five degree upon tan square sixty degree. देखिए sine forty five, sine forty five का वैल्यू कितना होता है बच्चे, ये होता है वन बाय रूट टू, और पावर में टू है तो पावर में टू लगा दो। कॉस फोर्टी फाइव का वैल्यू भी बच्चे वन बाय रूट टू ही होता है, पावर में टू है तो टू लगा दो। टेन सिक्सटी का वैल्यू बच्चे रूट थ्री होता है, पावर में टू है तो टू लगा दो। वन बाय रूट टू का मतलब होता है बच्चे one by root two to the power two का मतलब होता है कि वन बाय रूट टू को आप टू टाइम्स लिखोगे, वन इंटू वन वन होता है और root two into two two होता है, तो यहाँ पर आ गया बच्चे वन बाय टू। सेम यहाँ तरीके यहाँ पर भी वन बाय टू आ जाएगा। रूट थ्री पावर टू होता है बच्चे, रूट थ्री को टू टाइम्स लिखोगे तो आप थ्री आता है, ठीक है। डिनोमिनेटर सेम सेम है तो इसको लिख दो एक बार और ऊपर वाले को लिख दो एज इट इज़, ठीक है। और यहाँ पर थ्री है तो यहाँ पर आप बोलोगे कि यहाँ पर वन प्लस वन ये हो जाएगा टू बाय टू और नीचे में क्या है बच्चे थ्री है, टू बाय टू कट जाएगा तो बच्चे टू बाय टू वन और वन, तो वन बाय वन बच्चे वन होता है, वन बाय वन वन होता है और नीचे में थ्री है, तो इसका आंसर आ जाएगा वन बाय थ्री और यही क्या है आपका प्यारा सा आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चे क्वेश्चन नंबर एट और उसको समझते हैं। तो देखिए बच्चे क्वेश्चन नंबर एट है, तो क्वेश्चन नंबर एट को तो पहली बार तो हम लोग क्वेश्चन लिख देंगे। बच्चे देखिए अगर आप लोग को समझ में आ गया ना तो आप लोग क्या करिए, खुद से सॉल्व करिए और बस आंसर को चेक करिए कि आपने आंसर, आपका आंसर सही आया कि नहीं आया। अगर सही नहीं आया है इट मीन्स आप अभी भी कहीं ना कहीं मिस्टेक कर रहे हैं, तो समझिएगा। देखिए बच्चे साइन थर्टी, साइन थर्टी का वैल्यू होता है बच्चे वन बाय टू, माइनस है तो माइनस, साइन नाइन्टी का वैल्यू होता है बच्चे वन, कितना होता है वन होता है, प्लस को प्लस, टू को टू, मल्टीप्लाई को मल्टीप्लाई, सर मल्टीप्लाई तो है ही नहीं बच्चे, है बच्चे टू कॉस थीटा का मतलब होता है कि यहाँ पर मल्टीप्लाई है, और कॉस जीरो का वैल्यू कितना होता है बच्चे वन होता है, डिवाइड टेन थर्टी का वैल्यू बच्चे वन बाय रूट थ्री होता है, मल्टीप्लाई कुछ नहीं है तो बच्चे मल्टीप्लाई है ना सर, मल्टीप्लाई, और टेन सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है बच्चे, टेन सिक्सटी का वैल्यू रूट थ्री होता है, ठीक है। समझ में आएगा, रूट थ्री और रूट थ्री कैंसिल आउट हो गया दोनों, तो यहाँ पर वन बाय टू One by two minus one plus है तो प्लस टू वन जा टू हो गया, अपॉन वन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कटा है तो वन हो जाएगा, तो वन मल्टीप्लाई वन वन ही हो जाएगा। यहाँ पर देखिए इसको पहले सॉल्व करेंगे, वन बाई टू कैसे छोड़ दो, माइनस वन प्लस टू बच्चे ये होता है प्लस वन और नीचे में वन हो गया। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर क्या करेंगे, इसका एलसीएम लेंगे ना, ऊपर वाले का एलसीएम लेंगे, तो यहाँ पर देखिए वन वन जा वन, टू वन जा टू और वन टू जा टू और नीचे में वन तो था ही, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर समझिएगा कि one plus two three upon two और नीचे में वन है। बच्चे नीचे में ना वन रहता है ना तो इसका कोई मतलब नहीं होता है, तो यहाँ पर ना थ्री बाई टू हो जाएगा और यही क्या हो जाएगा आपका प्यारा सा आंसर आ जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन नंबर एट भी समझ में आ गया होगा। तो बच्चे इस तरीके से क्या होता है हमारा क्वेश्चन टू का ये वन टू एट तक ये वीडियो क्या होता है बच्चे ओवर होता है। I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है ना तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.